नमस्कार दोस्तों, तो कैसे आप सभी? उम्मीद कर रहा हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अपना अच्छे तरीके से ध्यान रख रहे होंगे। आपकी पढ़ाई भी कंटिन्यू में जारी होगी। आज के सेशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट इश्यूज पर हम लोग बात करने वाले हैं। आप सभी का बिल्कुल जो, अ, अ, वेट था कि PHARMACIST की मेजर वैकेंसी आए और खास करके दिल्ली एनसीआर में, तो लीजिए आपके लिए आ चुकी है AIIMS की PHARMACIST की वैकेंसी। AIIMS में जो दिल्ली एनसीआर यानी दिल्ली में जो AIIMS है उसमें 18 पोस्ट आई हुई है वैकेंसी। AIIMS PHARMACIST की वैकेंसी 2022 में this one is going to be a major vacancy, एक मेजर वैकेंसी है जिसमें 18 पोस्ट आई हुई है। ठीक है, इसके बारे में सब कुछ हम लोग जानेंगे। इस वीडियो का मकसद बिल्कुल भी नहीं है कि व्यूज़ बढ़ाने के लिए सारी चीज़ें की जाए, इस तरीके का कोई हमारा इंटेंशन नहीं है। हमारा इंटेंशन है कि आपको क्लियर कट इन्फॉर्मेशन और कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिले, एक एक चीज़, तो पूरे डिटेल्ड में एनालिसिस करेंगे सब कुछ। आप में से बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो ड्रीम करते हैं, जो एस्पायर करते हैं कि हम एक PHARMACIST हो पाएँ। तो आप सभी को पता है कि हमने PHARMACIST में कितना बढ़िया रिजल्ट दिया। अभी जीपीएसएसबी का रिजल्ट है, 33 स्टूडेंट्स वर सेलेक्टेड। ठीक है, अ, मोहल्ला क्लिनिक आया, उसमें काफ़ी सारे, अ, बच्चे already lot of students have been qualified. तो हमारे पास एक बहुत ही ट्राइड एंड टेस्टेड और अप्लाइड है बैच हमारे पास, जिसका नाम है SANKALPBATCH. तो SANKALPBATCH बिल्कुल एक साल की वैलिडिटी, यानी एक साल में जितने भी एग्जाम आएंगे सब आप आराम से तैयारी कर सकेंगे, एग्जाम दे पाएंगे। सो विथ 1 ईयर वैलिडिटी 1999, यानी कि 2000 रुपये में, 2000 रुपये में कंप्लीट कोर्स आपको मिलने वाला है, लाइव वीडियोस के साथ मिलने वाला है, अनलिमिटेड व्यूज के साथ मिलने वाला है, सब कुछ लैपटॉप पे एक्सेस, आईफोन पे एक्सेस, एंड्रॉइड पे, everything will be there. Technical plus non technical दोनों पोर्शन कवर्ड है, ये बात मैं आपको क्लियर पहले ही कर दूं। तो SANKALPBATCH फटाफट ज्वाइन करिए। कहां पर? PHARMAPATHFINDERSAPP. आप सभी को पता है कि हमारी सारी क्लासेज जो paid services, non paid services, दोनों जो मेजर क्लासेज होती हैं वो PHARMAPATHFINDERSAPP पर। बाकी यूट्यूब पे जो बच्चे फाइनेंशियल अफोर्ड नहीं कर सकते उनके लिए भी यूट्यूब पर सारी इनिशिएटिव चलती रहती हैं, उनके लिए भी लेक्चर्स आते रहते हैं। ठीक है, दोनों सर्विसेज है। तो PHARMAPATHFINDERSAPP को गूगल प्ले स्टोर से फटाफट जो है आप इंस्टॉल कर लीजिए और इस कोर्स को अवेल करिए अपनी प्रिपरेशन बिल्कुल बिना देरी किए हुए। बहुत ही अच्छा कोर्स है, इससे बेस्ट कोर्स शायद ही आपको इंडिया में मिले और बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस पे 2000 रुपीज़ में सारी चीज़ें। कोई भी डाउट है आप जो है nine five one double nine eight zero two one four, ये मेरा पर्सनल व्हाट्सअप नंबर है, कॉलिंग नंबर है, आप फटाफट कॉल करके पूछ लीजिए सारी चीज़ें। ठीक है, इसके बारे में थोड़ा सा और आप सभी को बता देता हूं मैं इसके बारे में। देखिए, इस कोर्स के बारे में मैंने यहां क्या लिखा हुआ है, live iconic course for all PHARMACIST examination, live course with unlimited watch videos की है, ऑफलाइन वीडियोस डाउनलोड ऑप्शन है एंड्रॉयड में, जहां जहां एंड्रॉयड चलेगा वहां ऑफलाइन डाउनलोड का ऑप्शन भी आएगा। रैपिड रिवीजन स्मार्ट मटेरियल्स भी आपके पास है, प्रीवियस पेपर है, ऑफलाइन ऑनलाइन टेस्ट सीरीज है। टेस्ट सीरीज तो बहुत ही जबरदस्त है, that is totally based on artificial intelligence, you can analyse your performance. ठीक है, और बच्चे कैसा कर रहे हैं, आप कहां गलती कर रहे हो, क्या अच्छा कर रहे हो, everything is going to be discussed.
Coverage of general studies subject also, digital library है, रैपिड रिवीजन के लिए मास्टर वीडियोज है, एमसीक्यूज वीडियोज है, आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी सारी चीज़ें फटाफट। ये सब कुछ videos with video explanations, class के कोई टाइमिंग का पंगा नहीं। अब जब एप्लीकेशन खोलेंगे तब आप पढ़ाई करिए। आप वर्किंग प्रोफेशनल्स हैं, आप स्टूडेंट हैं, कोई भी टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। लाइव क्लासेस के साथ ये कोर्स मिल रहा है, बिल्कुल अपडेटेड कंटेंट के साथ, एक साल की वैलिडिटी के साथ मिल रहा है। चलिए अब आते हैं मेन मुद्दे अपने डिस्कशन पे जो हमें डिस्कस करना था। आते हैं हम सीधे यहां से AIIMS न्यू दिल्ली की वेबसाइट पे, AIIMS डॉट ई डी यू आपको खोलना है गूगल में जाके। यहां पर आप जब खोलोगे, आना है आपको नोटिसेज में। नोटिसेज में आप आए रिक्रूटमेंट में, यहां पर देखिए AIIMS रिक्रूटमेंट, ठीक है। चलिए यहां पर आ गए हम लोग। फटाफट देखिए ये सारी date of closing, date of publishing, आपको नीचे आना है सीधे। यहां पर देखिए इस तरीके के ये वाले applications are invited for the prescribed form through online mode of, ये सारी चीजें, इसको आप क्लिक करिए। चलिए AIIMS न्यू दिल्ली, एनसीआई, झज्जर हरियाणा, ये सारी चीजें आप यहां से आप डाउनलोड कर लीजिए या व्यू कर लीजिए। देखिए ये एडवर्टाइजमेंट आया, ये सेम एडवर्टाइजमेंट जो कि मैंने डाउनलोड किया है। अब आते हैं जो डाउनलोड मैंने किया, ये देखिए मैंने डाउनलोड किया हुआ है। आप अगर यहां नोटिस करोगे, देखो क्या लिखा हुआ, All India Institute of Medical Sciences, Ansari Nagar, New Delhi. यही सब मेन AIIMS तो यही है, ठीक है। अभी प्रेजेंटली जो है आ, मेरे ख्याल से आठ या नौ AIIMS जो है वर्किंग है, मतलब फंक्शनल है। AIIMS बहुत ज़्यादा इंडिया में खुल रहे हैं बट फंक्शनल है। डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट रिलीज हुई, देखिए साइंटिस्ट टू की हुई है। आपको यकीन नहीं होगा, एम फार्मा इन फार्माकोलॉजी जो है उनके लिए साइंटिस्ट की वैकेंसी आई हुई है, उस पर भी मैं एक सेपरेट वीडियो बनाने वाला हूँ, सारी चीज़ें, ठीक है। आपको फटाफट सारी चीज़ें मिलेंगी। चलिए हम आते हैं अपने काम के मुद्दे पर, PHARMACIST के लिए। चलिए बहुत सारे हमारे काम की पोस्ट है, इसमें देखना पड़ेगा। देखिए अभी आते जाइए आते जाइए आते जाइए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। टेंशन नहीं लेना है किसी चीज़ की। एक मिनट रुकिए, जो वैकेंट इसमें था मैं वही खोला हूँ या कुछ और है उसको देख लेता हूँ एक बार। हाँ, इस वाले को खोलता हूँ, मैंने इसमें जो है हाईलाइट कर रखा है, that is going to be a good option. चलिए अब देखिए साइंटिस्ट वन की भी वैकेंसी आई हुई है, यहां पर देखिए एम फार्मा फार्माकोलॉजी। सोचिए साइंटिस्ट की पोस्ट एम फार्मा फार्माकोलॉजी के लिए आई हुई है, तो भी आपको एक्टिवेट हो जाना है। अब इस पे सेपरेट वीडियो बताऊंगा, सारी क्वालिफिकेशन वगैरह सब कुछ डिटेल्ड आएंगे डिस्कशन। आप अलग अलग पोस्ट, हमारे काम की बहुत सारी पोस्ट है इसमें, आप देखोगे तो ढंग से अगर तो देखो सोशल सर्विसेज वालों के लिए store keeper drugs, store keeper drugs की भी आई हुई है, यहां पर देखो आप, Degree in pharmacy from recognise, अगर आप बी फार्मा कैंडिडेट हैं तो स्टोर कीपर की वैकेंसी यहाँ पर आई हुई है, ठीक है, ये सारी चीज़ें। अगर आप डिप्लोमा है विथ एक्सपीरियंस तो भी स्टोर कीपर का आप दे सकते हैं, ये भी है ड्रग्स में। और आप देखो कितनी पोस्ट है यहाँ पर, तीस तीस जो एज है, नौ पोस्ट यहाँ पर दी हुई है। और सिलेक्शन के लिए आपको एक ही पोस्ट चाहिए। हमारी प्रॉब्लम यही कि हम लोग नंबर ऑफ पोस्ट पे फोकस करते हैं। हमें तो चाहिए भाई साहब एक ही पोस्ट ना, जब प्रीलिम्स मेंस का चक्कर है ही नहीं, एक ही बार सिंगल एग्जामिनेशन देना तो उसमें पोस्ट मैटर नहीं करती। अगर एक भी पोस्ट है, मेरा यकीन मानिए आप एग्जाम देने जाइए, आप ही सेलेक्ट होंगे, लिखवा लीजिए मुझसे आप, ठीक है। चलिए तो डिप्लोमा ले, स्टोर कीपर जनरल की भी वैकेंसी आई हुई है। जब भी वैकेंसी आई, हमारी ये भी प्रॉब्लम है कि हम खाली PHARMACIST डीआई यही सब ढूंढते रहते हैं, कभी यही नहीं देखते कि बहुत सारी जगह फार्मेसी वाले अदर जगह भी अवेलेबल होते हैं, एलिजिबल होते हैं, ये भी देखना होता है, ठीक है। जूनियर इंजीनियर आते हम लोग पोस्ट पे अपने, टेक्नीशियन देखे बीएससी वालों के लिए कितना है, यहाँ पर 24 नंबर पे, सीरियल नंबर हमारा 24 है, इस पे मेन हमारा डिस्कशन होना है। चलिए level five in the pay matrix, essential देखिए, एक इसेंशियल एक डिजायरेबल। मैंने आपको क्या कहा था, जब भी पोस्ट आती है there is a two qualifications. Essential का मतलब होना ही चाहिए, डिजायरेबल का मतलब है तो ठीक है, नहीं है तो चलेगा। इसका मतलब रिक्रूटमेंट से आपको रोका नहीं जाएगा, यानी कि अगर डिजायरेबल किसी के पास है तो ऐसे कैंडिडेट को प्रेफरेंस दिया जाएगा, ये बात समझिए। बट ऐसा, ऐसा नहीं कि जिनके पास डिजायरेबल नहीं उनको नहीं सेलेक्ट किया जाए, किया जाएगा सेलेक्ट। तो अब ध्यान से देखिए, इसेंशियल में क्या लिखा हुआ है, diploma in pharmacy from recognised institution. बहुत सारे लोग कंफ्यूजन फैलाते हैं कि खाली डिप्लोमा वाले AIIMS की दे सकते हैं, बी फार्मा वाले क्या करेंगे? बिल्कुल दे सकते हैं भाई, क्लियर कट लिखा हुआ है, आपको आधी अधूरी जानकारी दी जाती है क्योंकि लाइक और व्यूज लेना होता है। यही बात वो अलग वीडियो में बनाएंगे, फिर अलग वीडियो में। एक AIIMS की पचहत्तर वीडियो बना के केवल लाइक लेने का मकसद होता है, हमारे यहाँ कोई मकसद नहीं है, आपको कंप्लीट। लेकिन प्रॉब्लम यही है कि पेशेंस खत्म हो चुका है रील देख देख के। तो diploma in pharmacy from recognised institution, उसके अलावा should be registered pharmacist under pharmacy act 1948। जब ये लाइन लिखी रही इसका मतलब आप पूरे इंडिया का कोई भी एस्पिरेंट एलिजिबल है। अगर लिखा रहता कि registered with Rajasthan pharmacy council, registered with UP pharmacy council, registered with Delhi pharmacy council, it means कि that is specific state specific vacancy. लेकिन AIIMS तो ऑल ओवर, आप देख लो पूरे इंडिया के लेवल का ही हॉस्पिटल है, और AIIMS जो नंबर वन मेडिकल कॉलेज है इस समय, all India institute of medical sciences, तो आप समझ सकते हैं। Should be a registered pharmacist means कि होल इंडिया एलिजिबल है, चाहे आप तेलंगाना के हो, चाहे आप साउथ इंडिया को, चाहे नॉर्थ ईस्ट के हो, चाहे अरुणाचल प्रदेश के हो, चाहे कश्मीर के हो, एवरीवेयर कैंडिडेट is available, ठीक है, that is going to be eligible, पूरा इंडिया एलिजिबल है इसके लिए, ठीक है। Diploma in pharmacy plus registered pharmacist. आप भले से जम्मू कश्मीर में जे के में हैं, आप भले से यूपी में रजिस्टर्ड हैं, बट आप रजिस्टर्ड है ना 1948 के तहत, that's it.
फिर क्या लिखा हुआ है, नोट करके लिखा बाकायदे, क्योंकि बड़ा कंफ्यूजन रहता है, लोग कंफ्यूजन फैलाते हैं। तो AIIMS ने भी इस चीज को संज्ञान लिया है और सारी चीजें क्लैरिफाई की है। एप्लीकेंट होल्डिंग हायर डिग्री यानी B pharma, M pharma can also apply, बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। The candidate should be registered PHARMACIST। PHARMACIST examination आप इंडिया में देने के इच्छुक हैं, आप एस्पायर होना चाहते हैं, आप बनना चाहते हैं, definitely you need to be a registered PHARMACIST। It is the most important criteria. हर हाल में आपको रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। अब देखो डिजायरेबल, डिजायरेबल का मतलब है तो ठीक है, नहीं है तो कोई बात नहीं है। क्या sir, degree in pharmacy from recognised institution या फिर एक्सपीरियंस इन डिस्पेंसिंग और स्टोरेज और dispensing of drugs in reputed hospital या ड्रग स्टोर और फार्मास्यूटिकल कंसर्न। ठीक है, B pharma is totally eligible. यहां पर ये डिजायरेबल है, है तो ठीक है, नहीं है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बात समझ गए? तो डिप्लोमा प्लस बी फार्मा, आप कहोगे सर क्या एम फार्मा एलिजिबल है? बिल्कुल एम फार्मा एलिजिबल है, क्यों नहीं एम फार्मा वाले दे सकते हैं? नौकरी तो नौकरी होती है, ठीक है, दे सकते हैं। आप देखो यहां पर ध्यान से देखो, सी क्लास की जॉब है, एज लिमिट थर्टी है, ये बात याद रखिए, ये एज लिमिट है थर्टी, यानी तीस साल तक आप दे सकते हैं, थर्टी एज लिमिट है, ठीक है। अट्ठारह पोस्ट है, इसमें डिवाइड किया गया, अनरिजर्व में सात है, ईडब्ल्यूएस में दो है, दो एससी, तीन एसटी, चार ओबीसी के लिए। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, ए और बी की जितनी सीनियर पोस्ट है इन्होंने इंटरव्यू पे रखा हुआ है, और जितनी बी और बी से बी सी डी वाली जितनी भी है सारी क्लास की जॉब जो है उन्होंने कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट रखा हुआ है। कुछ नहीं करना, कोई घूस नहीं देना भाई आपको, सीधे आप कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट दो, निकालो और हो जाओ AIIMS में PHARMACIST। कोई कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे वैकेंसी नहीं है, परमानेंट पोस्ट है भाई साहब, परमानेंट पोस्ट है, ठीक है। चलिए, one post is earmarked for PWBD, जो फिजिकली चैलेंज लोग हैं उनके लिए अलग अलग कैटेगरी होती है फिजिकली चैलेंज लोगों की, उनके लिए भी पोस्ट रिजर्व की जाए, बिल्कुल करना चाहिए, क्यों नहीं करना चाहिए। तो PHARMACIST की सारी इंफॉर्मेशन आपने ले ली, यानी कि आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्लियर पता लग गई। Diploma plus B pharma plus M pharma, anybody can fill the form, anybody from outside, that should be the citizen of India, simply वो भर सकता है। चलिए, तीस साल एज लिमिट है, एज लिमिट ध्यान रखिए, अगर तीस के ऊपर हो गए तब नहीं दे सकते आप। चलिए, और PHARMACIST के लिए तीस ठीक है ना, चलेगा, क्या दिक्कत है। देखिए, हम सभी नोटिस नहीं करते हैं, एक पोस्ट है सैनिटरी इंस्पेक्टर की, बहुत अच्छी पोस्ट होती है। आज मैं आपको इसी प्लेटफॉर्म के माध्यम से अवेयर करना चाहूंगा, क्योंकि मेरा लाइक पाने का मकसद नहीं है, मेरा आपको अवेयर करने का मकसद है। अगर आप में से किसी ने भी बी फार्मा कर रखा है, एम फार्मा कर रखा है, अगर आप एक साल का सैनिटरी इंस्पेक्टर का एक कोर्स कर लेते हो, ये पोस्ट बहुत बार आती है, यूपीपीएससी में आई हुई है, एसएससी के थ्रू आती है, सैनिटरी इंस्पेक्टर के थ्रू आती है, बिहार में आती है। तो एक साल की बात, आप इसको कोर्स कहीं जगह अच्छी जगह से करिए, फर्जी जगह से मत करिए। एक जगह का कोर्स है, एक साल का कोर्स आराम से ले लीजिए आप इसमें। इस कोर्स को लेने के बाद ये आराम से पोस्ट, बीच बीच में पोस्ट आती रहती है सैनिटरी इंस्पेक्टर की, ठीक है। इस पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हो जाएंगे। तो आज मैं आप इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से आपको अवेयर कर रहा हूं कि अलर्ट हो जाइए, ये पोस्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आती रहती है बीच बीच में। तो अगर आपके पास टाइम है तो एक साल का कोर्स है, कर लीजिए, आप एलिजिबल हो जाएंगे सरकारी नौकरी के लिए, ठीक है। देखिए कितनी पोस्ट आई हुई है, चार पोस्ट यहाँ पर दिया हुआ है, आराम से आप हो सकते हैं सारी चीज़ें।
तो जहाँ पर अभी भीड़ नहीं है वहाँ पर अपॉर्चुनिटी है, मिस नहीं करना है आपको। चलिए और आते हैं, डिटेल डिस्कशन हमारा होने वाला है। इसमें बहुत सारे पोस्ट हैं, lot of post are sir there. अब देखिए ये वाली बात है, फॉर्म कब से स्टार्ट हो रहा? 19 नवंबर से लेके 19 दिसंबर, ठीक है। यानी कि फॉर्म अभी भरा जाना है, जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तब फॉर्म अभी 19 नवंबर से है स्टार्ट, 19 दिसंबर तक है 5 बजे तक। ये सारी चीज़ें, कोई भी डॉक्यूमेंट इंक्लूडिंग रजिस्ट्रेशन स्लिप उनको नहीं भेजना है, लेकिन अपने रिकॉर्ड के लिए रखना है, ये बात याद रखिए। कुछ लोग क्या करेंगे, दिल्ली का अगल बगल में होंगे तो भेज देंगे, भाई साहब नहीं भेजना है, क्यों ऐसा कर रहे हो, ठीक है। अब देखो कई लोग कंफ्यूजन होता है, क्या सर कि जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो सर कब से काउंट होगा? क्लोजिंग डेट से 19 दिसंबर तक, यानी 19 दिसंबर 2022 तक सब कुछ आपका कंप्लीट होना चाहिए। अगर आपकी डिग्री है तो कंप्लीट होना चाहिए, आपका एक्सपीरियंस है तो कंप्लीट होना चाहिए, वो सारी चीज़ें। रिक्वायर्ड बड़े बड़े लाइन में कि सर वो बाद में आ जाएगा, जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तब दिखा देंगे। भाई साहब यहाँ क्लियर कट लिखा हुआ है, रिक्वायर्ड एजुकेशनल क्वालिफिकेशन या experience should be completed clear cut on और before last date of application, यानी 19 दिसंबर से पहले की डिग्री होनी चाहिए, एक्सपीरियंस होना चाहिए, बाद का नहीं चलेगा हर हाल में। ये देखिए, और अगर इसमें कैटेगरी दिखा हुआ कि एक सीरियल नंबर 1 से लेकर 10 तक का, और आपका जो PHARMACIST का सीरियल था 24 था, यानी ये चीज़ें आपके में वैलिड नहीं होगी, लेकिन 1 से 10 तक जो सीरियल नंबर की जॉब है उनके सपोर्ट में फॉर्म भरते वक्त ये सारा डॉक्यूमेंट अपलोड करना पड़ेगा। आप देख लेना, date of birth, caste certificate, E W S, ये सब क्यों अपलोड करना पड़ेगा? क्योंकि 1 से 10 तक की जो पोस्ट है उसमें सीबीटी नहीं है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट नहीं, उसमें इंटरव्यू है। तो पहले से डॉक्यूमेंट वेरीफाई करेंगे आपका, स्क्रूटनाइज करेंगे, सही लगेगा तब आपको इंटरव्यू के लिए बुलाएंगे, सबको नहीं बुलाएंगे। तो इसीलिए ये सब डॉक्यूमेंट अपलोड करना जरूरी है। लेकिन PHARMACIST वाले केस में अपलोड करना नहीं मांगा हुआ इन्होंने, क्यों? क्योंकि वो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट लेंगे, उसके बाद डॉक्यूमेंट मांगेंगे वो। और अगर आप पीएचडी हैं तो पीएचडी की कुछ डिटेल इन्होंने मांगी हुई है सारी चीज़ें, ठीक है। कोई पेपर भी कुछ आपका होना चाहिए, थॉमसन रॉयटर्स, जो, जो इंपैक्ट फैक्टर कौन जारी करता है, थॉमसन रॉयटर्स, अब उसका नाम होके हो गया है क्लैरिवेट एनालिटिक्स, ये भी जान लीजिए आप लोग। या तो आपका, अ, फर्स्ट ऑथर में हो, ज्वाइंट फर्स्ट ऑथर में हो, करस्पॉन्डिंग जो कम्युनिकेट कर रहा है। 19 दिसंबर 2022 5 बजे तक आपका सब कुछ क्लियर हो जाना चाहिए। इंश्योर कर लीजिए कि फोटो इंस्ट्रक्शन जो भी दिया पढ़ लीजिए, जल्दीबाजी में फॉर्म मत भरिए, अभी आपके पास टाइम है, हर चीज़ पढ़ के फॉर्म रिजेक्ट हो जाते हैं। थोड़ा सा मुझे नाराजगी है हमसे कि फीस बहुत ज़्यादा ले रहे हैं ये। अब देख लीजिए जनरल ओबीसी कैंडिडेट के लिए तीन हज़ार रुपये ले रहे हैं ये, S C S T E W S के लिए चौबीस सौ रुपये ले रहे हैं, पर्सन विद डिसेबिलिटी एग्जम्प्टेड।
इतना हाई नहीं होना चाहिए। Lot of student are going to fill, बहुत सारे बच्चे भरने वाले हैं। 18 पोस्ट भले है लेकिन सारी चीज़ें। Application fees once remitted should not be refunded any sir company. कौन मांग ही रहा है आपसे, वैसे भी पता है कि आप नहीं देने वाले। रिलैक्सेशन, एज रिलैक्सेशन हमेशा जब ये सेंट्रल वैकेंसी है, ये सेंट्रल स्टेट वैकेंसी नहीं है, इट्स अ सेंट्रल वैकेंसी। और आप दिल्ली में रह रहे हो, सोचो AIIMS के थ्रू है ये। चलिए, तो एस सी एस टी के लिए 5 साल, ओबीसी के लिए 3 साल, पीडब्ल्यूडी के लिए 10 साल, ये सारी चीज़ें होती हैं। आप सभी को देखो लिखा हुआ है। ये सेंट्रल रूल का पॉलिसी है, सेंट्रल जो रिक्रूटमेंट पॉलिसी होती है उसमें एज रिलैक्सेशन की है। जनरल के लिए कुछ नहीं दिया जाता है, एस सी एस टी के लिए 5 साल का, ओबीसी के लिए 3 साल का रिलैक्सेशन है। ये सारी पॉलिसीज आपको पता होना चाहिए। यानी कि आप ओबीसी हैं, अगर ओबीसी सर्टिफिकेट आप लगा रहे हैं 30 साल, तो 30 प्लस 3, 33 तक आप दे सकते हैं इसको, ठीक है। ये सारी बातें। चलिए, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपने देख लिया। For group C post Jammu Kashmir के हैं, ये, ये पूरा कैटेगरी देखा है, आपको ध्यान से पढ़ना होता है। प्रॉब्लम ये है कि हम लोग एडवर्टाइजमेंट नहीं पढ़ना चाहते। सर ये बताइए, सर वो बताइए, भाई साहब थोड़ा पढ़ भी लीजिए। PHARMACIST का एग्जाम देने जा रहे हो, you, you are going to be a PHARMACIST, थोड़ा सा पेशेंस रखिए, ठीक है। ये सब पढ़ना पड़ेगा आपको थोड़ा बहुत, जहां इंपॉर्टेंट है वो बता रहा हूं। <coughs> सॉरी, एक्स सर्विसमैन को भी रिलैक्सेशन दिया जाता है, लेकिन याद रखिए कि age concession is not admissible to son या daughter and dependents of ex serviceman. जो एक्स सर्विसमैन है केवल उन्हीं को है, उनके बच्चों को, बेटों को नहीं मिलेगा। ये सब कुछ क्लियर है। चलिए, क्या लिखा हुआ, ग्रुप ए सीरियल नंबर 1 से 9 तक इंटरव्यू है, बी और सी की 10 से लेकर 33 तक कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन टेस्ट है। ये सारी चीज़ें। एडमिट कार्ड आपको वेबसाइट पर बता दिया जाएगा, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जो भी इंटरव्यू है, जो भी सारी चीज़ें, वो सब कर दिया जाएगा। अगर ऑलरेडी आप गवर्नमेंट या कहीं भी एम्प्लॉयज़ हैं तो आपको एनओसी अपने डिपार्टमेंट से सबमिट करना पड़ेगा कि हमारे डिपार्टमेंट को कोई आपत्ति नहीं है हमें एग्जाम देने में, सब कुछ you can go, that is called as NOC, no objection certificate. ठीक है, फटाफट, ज़्यादा आपका समय नहीं लिया जाएगा, काम की बातें हैं, देख लिया आपने सारी चीज़ें, ठीक है। अब वही है कि अगर आपको तैयारी करनी है, सारी चीज़ें हैं, तो आप आराम से SANKALPBATCH को ज्वाइन करिए बिना देर किए हुए। लोगों को बताइए, लोग दस दस हज़ार आठ आठ हज़ार के कोर्स खरीद रहे हैं, क्यों भाई ज़बरदस्ती का, जब आपके पास 2000 रुपये में इतनी बढ़िया चीज़ें मिल रही हैं, everything is included, then why you are wasting the money. ठीक है, आप दूसरे लोग अपना कॉम्पिटिटर मत समझिए, लोगों का भला करिए, बताइए उनको कि नहीं अभी डिजिटल एजुकेशन में things are been changed, it's a digital revolution. तो सारी चीज़ें चलिए फटाफट जो है SANKALPBATCH को अवेल करिए। कहाँ मिलेगा आपको SANKALPBATCH?
PHARMAPATHFINDERSAPP पर हमारा, और इसको आप गूगल प्ले स्टोर से कर सकते हैं, सारी चीज़ें हैं। ये सब मैं डिस्कस कर चुका हूँ, आपका ज़्यादा समय नहीं लूँगा। SANKALPBATCH उन्नीस सौ निन्यानवे रुपये में एक साल की वैलिडिटी, यानी एक साल के अंदर जितने एग्जाम होंगे सब आप जी भर के दीजिए। लैपटॉप पे देखिए, ऑफलाइन डाउनलोड, सब कुछ, एवरीथिंग इज इंक्लूडेड, सब कुछ। और ये ट्राइड एंड टेस्टेड बैच है, इससे ऑलरेडी बच्चे सेलेक्ट हो चुके हैं। चलिए, तो अपना ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। नमस्कार।